हेलो फ्रेंड्स, जय माता दी, welcome to my channel. तो आज लेकर आए हम नई रेसिपी और आज हम बनाने वाले हैं तोरी की सब्जी बहुत ही डिफरेंट तरीके से और काफ़ी टेस्टी सब्जी है फ्रेंड्स। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करना और काफ़ी यूनिक रेसिपी। तो पूरी वीडियो देखने के लिए एंड तक हमारे साथ बने रहें। तो चलिए फ्रेंड्स, बनाना स्टार्ट करते हैं।
हम बना रहे हैं तोरी की सब्जी। गर्मी के टाइम में तोरी का सीज़न होता है और काफ़ी अच्छी फ्रेश तोरियाँ आती है। तो काफ़ी लोग तोरियाँ नहीं खाते हैं, तो मैं आपको एक चीज़ बताऊंगी जिसे आप तोरी में मिक्स करेंगे तो आप खाना शुरू कर देंगे और काफ़ी अच्छी चीज़ है, काफ़ी प्रोटीन होता है उसमें। तो मैंने फ्रेंड्स से चार तोरियाँ ली, आपको जितनी क्वांटिटी में बनाना आप उतना ले सकते हैं, फ्रेश तोरी ले। इसके बाद मैंने बारीक कटा हुआ प्याज लिया है, बारीक कटा हुआ टमाटर लिया है, दोनों ही मैंने एक एक क्वान्टिटी में लिए, एक प्याज है एक टमाटर है। और इसके बाद मैंने ये अदरक और लहसुन का पेस्ट लिया। अगर आप विदाउट अनियन गार्लिक बनाना चाहें तो बना सकते हैं, तो भी काफ़ी अच्छा टेस्ट आएगा। इसमें मस्ट है अजवाइन, जो हम तड़का लगाएंगे अजवाइन का लगाएंगे। और ये मैंने हरी मिर्च ली है, वो आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब जिस चीज़ की मैं बात कर रही हूँ इसमें मेन एक चीज़ है, वो है मूँगफली। ये मैंने कच्ची मूँगफली ली है और मैंने इसे हल्का सा रोस्ट कर लिया है और अब मैं इसके छिलके निकालूंगी और इसको थोड़ा सा दरदरा पीसूंगी। तो फ्रेंड्स, मूंगफली का काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है। मैं अक्सर ऐसी ही सब्ज़ी खाती हूँ तोरी की, इसमें मूंगफली डाल के, और इससे काफ़ी अच्छा यूनिक और टेस्ट लगता है। आप एक बार ज़रूर ट्राई करना, आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। तो ये रोस्ट मूंगफली, इसको पहले हम इसका छिकल निकालेंगे। इसके सारे छिकल निकालने के बाद इसको थोड़ा सा दरदरा पीसना, बहुत ज़्यादा नहीं पीसना है। अगर आपको पीसना नहीं है तो आप साबुत भी डाल सकते हैं। मैं अक्सर साबुत डालती हूँ, दरदरा नहीं पीसती हूँ। तो मैं आपको दरदरा पीस के दिखा रही हूँ कि कैसे पीसना है। आप देख सकते हैं मूंगफली को मैंने बहुत दरदरा पीसा, दरदरा से भी ज़्यादा रखा है। आप देख सकते हैं इसमें इतने बड़े बड़े पीसेस हैं। तो मैं अक्सर वैसे तो साबुत मूंगफली का ही यूज़ करती, लेकिन मैं सोच रही हूँ आप थोड़ा सा डिफरेंट दिखाऊं, इसे कूट के डाल के थोड़ा सा टेस्ट में, क्योंकि कुछ लोग होते हैं कि पूरी मूंगफली नहीं खाते हैं, तो आप इस तरह से दरदरा पीस के डाल सकते हैं। तो फ्रेंड्स, किस किस ने तोरी में मूंगफली मिक्स करके सब्जी खाई है मुझे कॉमेंट करके बताना, और आपको ये रेसिपी कैसे लगी ये भी कॉमेंट करके बताना। तो चलिए हम बनाना स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, तोरी को मैंने काट के रख लिया है और मैंने पैन रख दिया। इसमें दो टेबल स्पून ऑयल डाला है, जो खाने वाली चम्मच होती है उसे से मैंने ऑयल डाला है, क्योंकि तोरी है तो तेल थोड़ा सा कम लगेगा, क्योंकि इसमें तोरी में कम ही तेल डालना चाहिए। इसके बाद तेल गरम जैसे हो जाएगा तो हम डालेंगे अजवाइन। तेल गरम हो चुका है तो मैं इसमें अजवाइन डालूंगी। अजवाइन के साथ ही मैं डाल दूंगी अदरक और लहसुन का पेस्ट। पेस्ट को मैंने अच्छे से भून लिया है तो मैं इसमें डालूंगी प्याज। प्याज को भी हमें थोड़ा सा भूनना है। प्याज को मैंने अच्छे से भून लिया है तो मैं इसमें डालूंगी हरी मिर्च, थोड़ा सा नमक और साथ में डालूंगी टमाटर।
इनको अच्छे से भूनना है। नमक मैंने इसलिए डाला है ताकि टमाटर हमारे जल्दी से गल जाएं। और इसको इस तरह से भून लेंगे थोड़ा सा। गैस की फ्लेम को हम मीडियम रखेंगे और इसको एक मिनट के लिए ढक लेंगे ताकि टमाटर अच्छे से गल जाएं। और फ्रेंड्स एक से डेढ़ मिनट हो चुके हैं, तो आप देख सकते हैं टमाटर काफ़ी अच्छे से पक गए हैं। अगर नहीं भी पके हैं तो आप करची से इस तरह से हल्का सा प्रेस करेंगे दबा के तो ये गल जाएंगे। तो मैं इसमें थोड़ा सा मसाला ऐड करूंगी। अब मतलब नमक तो मैंने ऑलरेडी डाल दिया था, आप कम या ज़्यादा स्वाद अनुसार आप डाल सकते हैं। तो मैं यहाँ पर आधा चम्मच डाल रही हूँ हरा धनिया, थोड़ा सा मैं डाल रही हूँ हल्दी पाउडर और थोड़ा सा मैं डाल रही हूँ आधा चम्मच से भी थोड़ा कम रेड चिली पाउडर। और यहाँ पे मैं आधा चम्मच डाल रही हूँ किचन किंग मसाला, इससे काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है फ्रेंड्स। और इसको हम मिक्स करेंगे। मसाला भून लिया है तो मैं थोड़ा सा इसमें पानी डाल रही हूँ, बहुत थोड़ा सा। मैंने पानी बहुत थोड़ा डाला है। अगर आप सूखी सब्जी बनाना चाह रहे हैं तो थोड़ा ही पानी डालें, ज़्यादा ना डालें। और आपको थोड़ा सा रसेदार सब्जी चाहिए तो थोड़ा ज़्यादा पानी डालें, आधा कटोरी से भी थोड़ा ज़्यादा, एक कटोरी के आसपास आप पानी डाल सकते हैं। डिपेंड करता है आप पे कि आप कितना रसेदार सब्जी लेना चाहते हैं। और इसको अच्छे से मिक्स करने के बाद इसमें हम मूंगफली ऐड करेंगे। ये देखिए आप, मूंगफली मैं ऐड कर रही हूँ इसमें और अच्छे से मिक्स करेंगे। आप इस तरीके से एक बार ज़रूर ट्राई करना, I hope आपको बहुत ही पसंद आएगी। और आप देख सकते हैं काफ़ी सूखा है, तो मैं इसमें थोड़ा सा पानी डालूंगी क्योंकि मुझे सूखी सब्जी बनानी है, तो मैंने बहुत थोड़ा सा पानी डाला है। और अब मैं इसे ढक दूंगी चार से पाँच मिनट के लिए और गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो कर देंगे और ये धीमी आंच पे सब्जी पकती रहेगी। चार से पाँच मिनट हो चुके हैं तो एक बार देख लेते हैं। और आप देख सकते हैं सब्ज़ी काफ़ी अच्छी तरीके से पक चुकी है। मैंने काफ़ी कम मसाले इसमें यूज़ कर रहे हैं, काफ़ी हेल्दी सब्जी है क्योंकि हमने इसमें मूंगफली डाली है। तो आप फ्रेंड्स इस तरीके से एक बार ज़रूर ट्राई करना और मुझे कमेंट करके बताना। अच्छी लगी तो अच्छी बताना, अगर ख़राब लगी तो ख़राब भी बताना। ऐसा नहीं कि आपको अच्छा ही कमेंट करना है, जैसे भी आपको अच्छा लगे मुझे ज़रूर बताना। तो आप देख सकते हैं सब्जी रेडी हो चुकी है बिल्कुल। तो गैस के फ्लेम को कर देंगे हम ऑफ और अब हम सब्जी को कर देंगे सर्व। और फ्रेंड्स आप देख सकते हैं तोरी की सब्जी हमारी रेडी हो चुकी है, बहुत ही हेल्दी और बहुत ही इजी तरीके से। आप बहुत इजी तरीके से रेसिपी बना सकते हैं और काफ़ी टेस्टी होती है। मैं अक्सर इस रेसिपी को ट्राई करती हूँ। तो I hope friends आपको मेरी ये रेसिपी बहुत ही पसंद आई होगी। अगर आई तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, लाइक करें एंड शेयर करें, साथ में एक बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।